ओम शांति। अपने कार्य क्षेत्र पर कैसे हम व्यवहार कुशल बने और दूसरों के दिलों को जीतें, ताकि हम जब सुबह ऑफिस जाते हैं और शाम को वापस आते हैं तो हम ऐसे ही लाइट रहें, एनर्जेटिक रहें। तो ऑफिस, हम अपने ऑफिस का ही एग्जाम्पल लेते हैं। जब हम जब ऑफिस में जाते हैं तो हम एक टीम वर्क के साथ काम करते हैं और हम कई लोगों के संपर्क में आते हैं। हमारा कुछ अपने ही डिपार्टमेंट के लोग होते हैं जिनके साथ हम डेली बैठ के काम करते हैं, और दूसरे डिपार्टमेंट के लोग या हमारे वेंडर्स या सप्लायर्स जो भी हमारे कांटेक्ट में आते हैं उनसे हम डिस्कशंस करते हैं और लेन देन करते हैं। तो क्योंकि ऑफिस एक ऐसा स्थान है जहां हम डेली हमें जाना होता है और हम आठ घंटे ऑफिस में ही गुजारते हैं। अब आप लगा लीजिए आठ घंटे हमें डेली ऑफिस में उन्हीं सब ऑफिस के लोगों के साथ बैठना होता है या बाहर वाले लोगों के साथ डील करना होता है। और घर जब हम वापस आते हैं तो अपने फैमिली मेम्बर के साथ कितना टाइम डिवोट करते हैं? आठ घंटे से कम करते हैं, क्योंकि बाकी टाइम तो हमारा सोने का टाइम होता है। तो एक्टिव टाइम हमारा मैक्सिमम टाइम घर वालों के साथ भी कम होता है, लेकिन ऑफिस में ज़्यादा होता है। और ऑफिस में अगर हम टेंशन में रहेंगे तो फिर वो पूरे आठ घंटे गुजारना बहुत मुश्किल हो जाता है। अब आप देखिए जर्नली आजकल का जो ट्रेंड है, सभी लोग किसी ना किसी टेंशन में हैं और लोग क्या कहते हैं, बस नौकरी चल रही है। खुशी से कोई नहीं कहता कि हाँ हम नौकरी कर रहे हैं, हम जॉब कर रहे हैं, मतलब उनको सेटिस्फेक्शन नहीं है, बस कि हाँ कैसे ना कैसे हम नौकरी में अपने को सरवाइव कर रहे हैं। आज वो सिचुएशन आ चुकी है, चाहे वो प्राइवेट जॉब है चाहे वो गवर्नमेंट जॉब है, हर एम्प्लॉय अपने आप को सरवाइव करता है वहाँ पर। तो इसीलिए कि जब हम ऑफिस के लिए निकलते हैं तो हमें वो खुशी नहीं होती, लेकिन आप देखिए जब शाम को छः बजते हैं तो हम जब घर जाने के लिए हमें कितनी खुशी होती है, ओह छः बज गए, छुट्टी। हम्म, जैसे स्कूल से बच्चे भागते हैं ना, घंटी बजती है तो ऐसे दौड़ी लगाते हैं। तो हम स्कूल को या ऑफिस को हम इतना होमली नहीं होते हैं, इतना फ्री नहीं फील करते हैं। हम सोचते हैं ये एक बंधन है कि नौकरी तो करनी ही है, तो आठ घंटे हमें पास करने हैं, ये हमारी टेंडेंसी हो गई है। तो कोई भी आपस में, एक तो हमारे आपस के रिलेशन भी ऑफिस में आजकल अच्छे नहीं होते। एक दूसरे को अपने को सरवाइव करना है, दूसरे को नुकसान हो जाए लेकिन मेरा फ़ायदा होना चाहिए। तो हम बहुत सेल्फ सेंटर्ड, स्वार्थी हो गए हैं। हम खुद ही उस माहौल को अच्छा बना सकते हैं। अगर हम पहले ये सोचें, अब देखिए जैसे हम घर है, घर में हम कैसे रहते हैं? घर में अगर पांच मेंबर हैं तो पांचों मेंबर भी तो अलग-अलग है ना, उनके संस्कार भी अलग-अलग हैं, उनके नेचर भी अलग-अलग है, उनकी हॉबीज़ भी अलग-अलग हैं, फिर भी हमें घर अच्छा लगता है, घर के लोग अच्छे लगते हैं, क्योंकि हम क्या सोचते हैं, वो कैसे भी हैं फिर भी हम उनको स्वीकार करते हैं क्योंकि वो मेरे अपने हैं। तो वहाँ शब्द क्या आ गया, मेरे अपने हैं। जब हम किसी को अपना समझते हैं तो उसकी बुराइयों को भी स्वीकार कर लेते हैं, सहन कर लेते हैं, कोई बात नहीं, जाने दो, अपना छोटा भाई है ना, ऐसे बोलते हैं ना। लेकिन वही गलती, वही मिस्टेक, वही बिहेवियर ऑफिस में कोई करे या बाहर कोई करे तो हम टॉलरेट करते हैं, क्योंकि हमारे मन में ये अपना नहीं है कि हम क्यों इसको एक्सेप्ट करें। और घर वाले को हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो हमें अपनी अप्रोच को चेंज करना है। हम जब ऑफिस में जाते हैं तो जैसे घर में एक फैमिली है और उन मेंबर्स के साथ हम अच्छा रहते हैं, खुश रहते हैं, भले सब अलग-अलग नेचर के हैं, भले सबका बिहेवियर अलग है, फिर भी हमें उनके साथ रहना अच्छा लगता है। कारण, वो मेरे अपने हैं, उनको मैंने स्वीकार कर लिया है कि वो मेरे अपने हैं। और ऑफिस के लोग, मैं उनको अपना नहीं समझती, इसलिए हम उनको स्वीकार नहीं करते। तो कभी हम अपने दिमाग में ये सोचें कि जब हम इतने घंटे रोज हमें ऑफिस में ही गुजारने हैं, ऑफिस में ही काम करना है, तो क्यों ना हम अपनी अप्रोच को, अपनी अप्रोच को, सोचने के तरीके को चेंज करें। एक वो मेरा घर है, अगर हम भी इस ऑफिस को भी अपना घर समझें कि जैसे हम घर में रहते हैं वो मेरे अपने हैं, तो ये भी मेरे अपने हैं। हम कभी ना कभी एक साथ रहे हैं, इसीलिए हम सब ऑफिस में मिले हैं। किसी ना किसी जन्म में हमारा साथ रहा है, तभी हम ऑफिस में इकट्ठे बैठकर टीम के साथ काम करते हैं।
तो खाली वही हमारा घर नहीं है, ये भी हमारा घर है। अगर हम इसको भी घर के मेंबर की तरह, अपने घर की तरह समझें कि ये मेरे घर के मेंबर जैसे हैं, तो हम एक दूसरे के संस्कार के साथ मैच करना, रहना सहज हो जाएगा। तो इसके लिए चाहिए पावर ऑफ एक्सेप्टेंस, स्वीकार करना है। ये जो भी हैं, जैसे भी हैं, मुझे स्वीकार हैं। घर में भी तो हम यही फार्मूला अपनाते हैं, ये मेरा छोटा भाई है, ये मेरा बड़ा भाई है, ये मेरे पापा मम्मी, ये फला फला, है ना, वो रिलेशन में आ गए तो वो सब ठीक है, उनको हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। और ऑफिस में नहीं, ये अलग अलग, उनको हम अपना नहीं समझते, इसलिए उनकी हमें बुराइयां दिखाई देती हैं, उनसे हम कंपटीशन करते हैं, उनसे हम कंपैरिजन करते हैं। घर में हम किसी से कंपटीशन करते हैं, किसी से कंपैरिजन करते हैं? नहीं करते, लेकिन ऑफिस में करते हैं। तो अगर ऑफिस में भी हम एक फैमिली जैसा माहौल बनाकर काम करें, एक दूसरे की नेचर के साथ एडजस्ट करें, कि उसके लिए हमें उनको स्वीकार करना होगा, उनकी बुराइयां नहीं देखनी, उनके साथ कंपेयर नहीं करना, उनके साथ एडजस्ट करना है। इसके लिए चाहिए power of power to adjust. हम कहीं भी जाएं, हर जगह अपने आप को एडजस्ट कर लें, मीन्स अपने आप को फ्लेक्सिबल बनाना है, और हम ऐसे बने कि दूसरे भी हमसे कुछ सीखें। हम सोचते हैं ये तो ऐसे हैं तो हम ऐसे इनके साथ क्यों करें। हर शुरू, हर अच्छी शुरुआत खुद से करनी होती है। हम सोचते हैं ये अच्छा करें तो हम इनके साथ अच्छा करेंगे, जब यही अच्छा नहीं करते तो हम क्यों करें। यहाँ पर कोई कैसा भी करे, मुझे अच्छा करना है। तो जो भी चेंज करना है, जो भी परिवर्तन करना है, मुझे अपने में करना है। तो घर में भी तो हम ऐसे ही करते हैं, तो फिर ऑफिस में क्यों नहीं करते, या स्कूल में, या जो भी हमारा प्लेस, वर्क प्लेस है, उसमें वहाँ हम क्यों नहीं एडजस्ट करते, उनको क्यों नहीं स्वीकार करते। रोज हमें वहीं रहना है, आठ घंटे रहना ही रहना है, तो अगर डिस्टर्ब होके रहेंगे तो सबसे बड़ा नुकसान किसका हो रहा है? मेरा हो रहा है, मेरा दिमाग, मेरी बॉडी। अगर माइंड में स्ट्रेस होगा तो क्या उसका असर बॉडी पे नहीं पड़ेगा?
तो अगर हम उनके साथ एकोमोडेट कर लें अपने आप को, हम अच्छे बनेंगे तो धीरे धीरे वो भी सोचने पर मजबूर हो जाएंगे, भाई ये तो हमारे साथ एडजस्ट करते हैं, तो धीरे धीरे वो भी ठीक होने लगेंगे, हमारे साथ मतलब कि सहयोग करने लगेंगे। तो शुरुआत किससे करनी है? मुझे अपने से करनी है। ये बहुत बड़ा मूल मंत्र है, इसको जीवन में समा लो कि जो भी चेंज करना है, परिवर्तन करना है, मुझे अपने में ही करना है, दूसरों को चेंज नहीं करना है। मैं चेंज होंगी तो वो चेंज हो जाएंगे। अपने को चेंज करना आसान है। तो हम ऑफिस में भी सबको अपना समझें, कोई कंपैरिजन नहीं करें, कंपटीशन नहीं करें। जो काम हमें आता है उसको हमें अपनी मैक्सिमम एफिशिएंसी के साथ करना है। हमें कोई काम असाइन किया, कोई असाइनमेंट दिया, उसको जो मैं बेस्ट परफॉर्म कर सकती हूँ वो मैं करूँ, बाकी फिर छोड़ दूँ। क्योंकि हम हम क्या कर सकते हैं, जो हमारी कैपेबिलिटी है, जो हमारी एफिशिएंसी है, जो हमारी मेरिट है, उसके हिसाब से हम उसको बेस्ट कर सकते हैं। तो सिर्फ हमें अपने को बेस्ट करना है बस। और इधर उधर क्या हो रहा है, या बॉस हमें डांट रहा है, या हमारे कोई सेटिस्फाइड नहीं है, कोई कोई बात नहीं, हम उनको परिवर्तन नहीं कर सकते, लेकिन हम अपना काम बेस्ट से बेस्ट करके दिखाएं। बाकी उसका रिजल्ट किसी पर क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है, कोई सोचने की ज़रूरत नहीं है। और दूसरों को सहयोग करें। जो काम मुझे आता है, जो नॉलेज मुझे है, वो मैं दूसरों को शेयर करूं। आजकल जो ऑफिस में ट्रेंड है, जो भी हमें नॉलेज होती है, हम अपने तक सीमित रखते हैं। हम ना अपने जूनियर को बताते हैं, ना हम अपने सीनियर को बताते हैं कि ये काम इसको आ गया तो फिर हमारा क्या होगा। ये मैंने खुद भी अपने ऑफिस में फेस किया है। मैं भी देखती हूँ कि कैसे लोग अपनी नॉलेज को शेयर नहीं करते। पर अगर इसको ब्रॉड माइंडेड होकर आप देखेंगे, जितना आप अपनी नॉलेज को शेयर करेंगे, देखो अगर हमने कुछ हमें आता है वो हमने अपने पास रखा, हम इसको किसी को नहीं बताएंगे, तो क्या होगा, वो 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 एरिया ब्लॉक हो गया, वहाँ हमारा और डेवलपमेंट नहीं होगा।
अगर हमने उसको दूसरों को शेयर कर दिया, दूसरों को समझा दिया, बता दिया, तो यहाँ से मेरा माइंड खाली हो जाएगा, रिलीज़ हो जाएगा, क्योंकि I have shared this knowledge, ये काम मैंने दूसरों को बता दिया, तो अब वो खुद भी करेंगे और समय आने पर मुझे उनको बोलकर ये कर दो तो वो मेरा भी काम कर देंगे। और यहाँ से दिमाग में जो मैंने बांध के रखा था ये मैं किसी को नहीं बताऊंगी, मेरा माइंड भी फ्री खाली हो गया। और जब माइंड खाली हो जाता है तो उसमें नए नए आइडियाज़ और आते हैं, इनोवेटिव आइडियाज़ आते हैं। तो जब भी हम जो हमें आता है, जो भी नॉलेज हमें है, उसको दूसरों को शेयर करना चाहिए। जूनियर सीनियर सबको बता दो अपना। ये बहुत छोटी अप्रोच है कि हमें आता है तो हम दूसरे को नहीं बताएंगे। ऑफिस में यही होता है ज़्यादातर। तो उसको शेयर कर दो दूसरों को, तो वो उसके पास चली गई, उसने सीख ली ना। कभी भी काम होगा, आप छुट्टी पर हैं, वो है तो वो काम वो कर देगा, अगर हमने उसको बता दिया है तो। और मेरा माइंड भी खाली रहेगा, मेरा माइंड खाली रहेगा तो मेरे माइंड में भी नए नए आइडियाज़ आएंगे, क्योंकि फ्री माइंड है ना, फ्री माइंड से और क्रिएटिव आइडियाज़ मेरे को आएंगे, तो वो उस आइडियाज़ के साथ मैं और भी अच्छी परफॉर्मेंस कर सकती हूँ, तो मेरी भी तरक्की और नीचे वाले भी सेटिस्फाइड, उनको भी मैंने सिखाया। जनरली बोला भी जाता है कि जितना हम अपने ज्ञान को बांटते हैं उतना वो बढ़ता है। लेकिन आज क्योंकि हम उसको इतने संकुचित हो गए हैं कि हम अपनी चीज़ को बताना ही नहीं चाहते किसी को, तो ये, ये राइट नहीं है। आप you share your knowledge with each and every one, आप खाली हो जाएंगे और आपके माइंड में और आगे क्रिएटिव आइडियाज़ आएंगे, आप और आगे बढ़ते जाएंगे और नीचे वालों को सिखाते भी जाएंगे, तो उनकी भी तरक्की होगी और आपकी तरक्की तो होगी होगी। जो दूसरों को बताता है वो खुद आगे बढ़ता है, दूसरों को बढ़ाने वाला खुद बहुत आगे जाता है। तो ये हमारी अप्रोच होनी चाहिए ऑफिस में काम करने की। और सभी मेंबर्स को फैमिली मेंबर्स की तरह ट्रीट करना चाहिए। सोचिए आठ घंटे मुझे वहाँ पास करने हैं तो मैं उनको फैमिली मेंबर्स की तरह एक्सेप्ट करूँ तो मेरे लिए इजी होगा, टाइम पास करना भी इजी होगा, शाम तक मैं एनर्जेटिक भी रहूँगी और मेरी खुशी भी बनी रहेगी। तो ये कार्य क्षेत्र पर हमें ये चेंज करना होगा, तो हम लाइट भी रहेंगे और खुश भी रहेंगे, क्योंकि हमारा एक एक सेकंड खुशी में गुजरे यही हम चाहते हैं। ओम शांति।